भारतीय। आज एक खगोलीय घटना घट रही है, वो है चंद्र ग्रहण। अभी हाल ही में पंद्रह दिन पहले दीपावली के बाद सूर्य ग्रहण भी पड़ा था और आज कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण पड़ रहा है। चंद्रग्रहण को लेकर बहुत सारी चर्चाएँ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लोगों को ये जानना है कि चंद्रग्रहण पड़ने से क्या लाभ और क्या हानियाँ होती हैं। हम इस सिलसिले में आपको पुख्ता जानकारी देने के लिए आज हम आए हुए हैं मणिनाथ एरिया के पंडितों वाली गली में पंडित शशांक शेखर पांडे जी के पास। आइए उनसे जानते हैं कि क्या चंद्रग्रहण पड़ने से किन राशियों को क्या क्या नुकसान होता है और चंद्रग्रहण बेसिकली क्या होता है। पंडित जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद सचिन जी बहुत बहुत नमस्कार है आपको। और आप
पंडित जी, चंद्रग्रहण क्या है और क्यों पड़ता है ये चंद्रग्रहण?
देखिए, आध्यात्मिक दृष्टि से तो बहुत सारी जो कथाएँ हैं वो प्रचलित हैं। हमारे अध्यात्म में वैदिक जो हमारे तरीके हैं तो उनमें यह है कि समुद्र मंथन के दौरान जो एक राक्षस था वो आकर बैठ गया था, उसका वध किया, दो टुकड़ों में वो बट गया। तो ग्रहण की स्थिति बनी कि जैसे राहु ने सूर्य को या चंद्र को जो है कहते हैं कि खा लिया तो ग्रहण की स्थिति बनी। लेकिन हमारा जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, जो हमारा विज्ञान है, वो इन सब चीज़ों को नहीं मानता है। वो ये मानता है कि हमारा जो एक नक्षत्र है, जो पृथ्वी है और सूर्य है, वो चंद्र है, ये एक दूसरे के चक्कर लगाते हैं। तो जब कहते हैं कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जब पृथ्वी, जब सूर्य और चंद्र के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र को सूर्य की रोशनी नहीं मिल पाती, तो इस वजह से ग्रहण का ये एक संयोग बनता है। और ये आज पूर्णिमा का दिन है, क्योंकि एक नियत इनकी चाल होती है, तो उस हिसाब से ये अपनी पूर्णिमा को ये ग्रहण पड़ रहा है। अच्छा, इसकी ग्रहण चूँकि कोई बहुत अच्छी घटना नहीं मानी जाती है, क्योंकि जिस जैसे चंद्र ग्रहण पड़ रहा है तो इस समय जो हमारे चंद्रदेव हैं वो कष्टित होते हैं। तो बहुत सारे नियम हमारे बताए गए हैं इसमें कि ग्रहण के वक्त एक तो निद्रा नहीं करनी चाहिए, वरना मनुष्य रोगी होता है। ग्रहण से आधे घंटे पूर्व आप स्नान कर लें, शुद्ध वस्त्र पहन लें, एक जोड़ी वस्त्र और रखें आप, उसको आप स्नान करने के पश्चात दोबारा से पहन लें। और इसमें बहुत सारे ध्यान रखने योग्य बातें होती हैं कि इसका जो प्रारंभिक काल होता है नौ घंटे पहले सूतक लग जाता है, तीन प्रहर पहले, यानी कि नौ घंटे पहले सूतक लग जाता है। तो सूतक से इसका जो प्रभाव है वो दृष्टिगोचर हो जाता है, तो हमें भोजन नहीं करना चाहिए। यहाँ तक कहा गया है कि हमें जल भी नहीं पीना चाहिए, लेकिन जो बूढ़े बीमार लोग हैं, रोगी लोग हैं, हमारा अब कुछ ऐसी जीवनचर्या है कि हम लोग चलते चलते उठते बैठते ये सब कभी भी भोजन का समय उचित नहीं रहता है। तो उस हिसाब से आप अगर नौ घंटे पहले भोजन कर सकें बहुत अच्छा है, बहुत उत्तम है। नहीं तो आप जो है चार घंटे पहले तक भोजन कर लें, उसके बाद मौन रहकर यथाशक्ति यथासंभव आप नियम को पालें, मौन रहें। कहते हैं कि जो चंद्र ग्रहण है उसमें किया हुआ जप ध्यान एक लाख गुना फल देता है। तो और अगर गंगा जल पास में हो तो जो भी आपने जप ध्यान किया है वो एक करोड़ गुना फल देता है। तो ये नियम हम पाल सकते हैं। गर्भवती महिलाएँ, उन्हें बहुत संयम से रहना पड़ता है, क्योंकि उनका जो शिशु है उस पर और गर्भवती महिला के स्वास्थ्य पे प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। जो गर्भवती महिलाएँ जो हमारे लोहे के अगर कोई ऐसे आर्टिफिशियल जो जेवर होते हैं वो पहने हो तो उन्हें उतार दें, और जो लोहे की पिन वगैरह अगर कुछ लगा रखी है उन्होंने तो वो पिन भी वो निकाल दें, क्योंकि उससे शिशु के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ सकता है। और चाकू वगैरह का किसी चीज़ का उपयोग ना करें इस समय में, तो वो अच्छा रहेगा। और अगर हो सके तो तुलसी कहीं से गाय का गोबर मिले, देसी गाय का, तो वो और तुलसी मिला करके अपने पेट पे उसका लेपन कर सकती हैं, तो उससे जो रेडिएशन होती हैं उससे रक्षा होती है। और चंद्र ग्रहण के पश्चात क्या करना चाहिए कि ग्रहण के पश्चात जो हमारा यहाँ पर है अपना जो बरेली है, यहाँ पर पाँच बज के कुछ मिनट समय है, पाँच उन्नीस है शायद, उससे छः बज के बीस मिनट तक, साढ़े छः तक ग्रहण का काल है। तो उस ग्रहण के काल में आप अगर यथासंभव बाहर न घूमें, खुले में ना घूमें, एक जगह बैठ जाएं घर पे किसी स्वच्छ कोने में और वहाँ पर बैठकर भगवान का ध्यान करें, ओम नमो नारायणाय का जप करें या चंद्रदेव का जप करें, ओम सोमाय नमः, चंद्र गायत्री का जप कर लें या ओम चंद्रमसे नमः। इस तरीके से क्या है कि जो हमारा चंद्रदेव हैं इस समय वो कष्ट में हैं, तो उस जप से उन्हें बल मिलता है, तो हमें आशीर्वाद देते हैं। जब हमारा ग्रहण पड़ जाए उस काल के पश्चात, देखिए ग्रहण काल के दौरान तो अगर आप जल भी ना पिएँ तो बहुत उत्तम रहेगा। और उसके बाद आप जब ये काल समाप्त होता है तो उसके बाद आप जो है स्नान करें मौन रहकर। इसमें आ, कहते हैं कि गंगा का जल थोड़ा सा अगर आपके घर में हो तो वो डाल लें, स्नान के समय बहुत उत्तम माना जाएगा। अपने हाथ से जल निकालें, उससे नहाएं, गर्म जल से ना नहाएं, ठंडे जल से नहाएं, वो उत्तम रहेगा। और स्नान मौन रहकर करें। उसके पश्चात धुले हुए दूसरे नवीन वस्त्र, आप कोई भी जो भी वस्त्र हो वो पहन लें। और यही।